नमस्कार दोस्तों, very good morning to all of you. स्वागत है आप सारे लोगों का adda247 के इस ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम संतोष कुमार है और आप सब लोगों का इस पर्टिकुलर सेशन में तहे दिल से स्वागत है। The Hindu editorial vocab and analysis, फटाफट से इस सेशन में हमारे साथ यहाँ पे जुड़ जाएं आप सारे के सारे लोग, और हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का ये पर्टिकुलर सेशन ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 2022। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं फटाफट से अपना ये सेशन, और सारे के सारे लोग जो है वो जुड़ जाएं हमारे साथ इस सेशन में, आगे बढ़ते हैं। और सबसे पहले तो कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, हमेशा से ही आप लोगों ने जो है वो साथ दिया है और इस बार भी मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का जो प्यार, आप लोगों का सपोर्ट, साथ जो है वो मिलता रहेगा। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। adda247 का जो यूट्यूब चैनल है जिस पे आप अभी हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं, उस चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस एक बार कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। और सेशन समरी की अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं कोट ऑफ द डे से दिन की शुरुआत होगी। ठीक है, कोट ऑफ द डे से दिन की शुरुआत, रिवीजन vocab, one word substitution, phrasal verb, phrases and idioms, editorial vocab, editorial analysis, grammar tips, इतनी सारी चीजें हर रोज हम लोग यहाँ पे करते हैं। तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज एक बार फटाफट से सेशन को लाइक कर दीजिएगा। जितने भी लोग अभी आप देख रहे हैं ना, सेशन को एक बार फटाफट से लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और उसके बाद हम लोग एकदम एक बार निश्चिंत होकर के सेशन जो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए वक्त हो चला है कोट ऑफ द डे का, और यह है आज का आपका कोट ऑफ द डे। देखो क्या लिखा हुआ है, बहुत ही शानदार बात लिखी हुई है। एक ऐसी चीज लिखी हुई है जो हम लोग अक्सर मिसअंडरस्टैंड करते हैं। लिखा क्या हुआ है कि there are no shortcuts, there are no shortcuts to success, only hard work, train hard and be patient. Success पाने का, सफलता पाने का कोई भी जो है वो आपको शॉर्टकट नहीं होता दोस्तों। ये बात दिमाग से निकाल दें कि मैं शॉर्टकट तरीके से जो है वो सक्सेस पाऊंगा। सर एग्जाम एक महीने बाद है और आज बस कुछ कर दीजिए सर, कुछ कर दीजिए सर, कुछ बता दीजिए सर, एक महीने में मुझे एग्जाम निकालना है, मुझे पीओ बन जाना है, है ना। ये कभी मत सोचना, ये कभी मत सोचना। ये एक महीने क्यों, तुम आज ही ईश्वर से प्रार्थना कर लो कि सर मेरी ऐसे ऐसी ये प्रॉब्लम है, ये है, ऐसा है, वैसा है, आप मुझे आज रात को ही पीओ बना दें। हो सकता है भगवान तुम्हारी बात मान ले, है ना। तो इस तरीके के जो नासमझपन है ना, जो नासमझी है ना, इसको अपने बिल्कुल जिंदगी से हटाओ। कोई शॉर्टकट नहीं होता, आपको बस एक ही कट है, सिर्फ एक ही रास्ता है, और वही है कि मेहनत करना है, लगातार मेहनत करना है और पेशेंटली मेहनत करना है, है ना। आपने एक मॉक दिया, दो मॉक दिया, आपका खराब नंबर है, मॉक नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, कैसे होगा, बेकार बेकार, सब फेंक फांक दिए, फाड़ फोड़ दिए, दूसरा लाइन पे आप चले गए। तो ये पेशेंट तो सबसे पहली चीज है, है ना। पेशेंस जो है ना वो सबसे पहली चीज है कि आपको धैर्यवान बनना पड़ेगा, धैर्य आपको अपने पास, संयम अपने आप को जो है वो अपने आप में आपको रखना पड़ेगा। तो याद रखिएगा सिर्फ एक ही रास्ता है सक्सेस पाने का, और वो है मेहनत करिए, लगातार मेहनत करिए, दृढ़ निश्चयी होकर के मेहनत करिए और संयम के साथ मेहनत करिए। ठोकरें आएंगी, प्रॉब्लम्स आएंगे, रास्ते में रुकावटें आएंगी, लेकिन वहां पे अगर आप रुक गए तो फिर इतिहास नहीं बना पाएंगे, हिस्ट्री क्रिएट नहीं कर पाएंगे दोस्तों, इतना तो तय है।
है ना। तो बिल्कुल जो भी रुकावटें उन सबको लात मारिए, ठोकर मारिए, हटाइए और आगे बढ़िए। चाय जब पीते हैं आप, एक बहुत ही शानदार प्यारा सा एग्जाम्पल है एक सेकंड का, आप अगर आप अग्री करते हैं तो मुझे बताइएगा, जब चाय आप पीते हैं तो चाय के ऊपर आप देखना होगा थोड़ी देर रखने के बाद वो पूरा का पूरा एक छाला जैसा बन जाता है, एक मलाई ऊपर में पूरी की पूरी जो है वो आपकी बन जाती है, पूरी मलाई ऊपर बन जाती है, है ना। तो लोग क्या करते हैं, अरे मलाई बन गई यार, चाय का तो मजा ही नहीं आएगा, तो क्या फेंक देते हैं? नहीं फेंकते ना, मलाई को हटाते हैं या फिर उसको निगल खा लेते हैं और चाय पी लेते हैं, राइट। तो आपको भी बिल्कुल वही करना है। ये जो परेशानियां, ये जो कठिनाइयां है, वो चाय में पड़ी हुई मलाई की तरह है। खाने का निगलने का मन हो तो निगलें, हटाने का मन है तो हटाएं, लेकिन चाय जरूर पीनी है, जिंदगी में आगे जरूर आपको बढ़ना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से, और इस आगे बढ़ने के इस प्रयास में adda247 भी आप सब लोगों के साथ हमेशा रहेगा। याद रखिएगा 77% डिस्काउंट का, 78% डिस्काउंट का और डबल वैलिडिटी का ये जो ऑफर है ये लास्ट फ्यू आवर्स तक अभी भी है। इससे पहले कि लोग ऑफिस आए, इससे पहले कि जो है लोग आकर के ऑफिस में इन सारी ऑफर्स को चेंज करें, तो तुरंत के तुरंत जैसे ही मेरा ये सेशन खत्म होगा 9 बजे, आपको सबसे पहला काम यही करना है कि जिन लोगों ने महापैक अभी तक नहीं लिया है तुरंत के तुरंत महापैक को लें। जैसा आप देख सकते हैं लिखा हुआ है offer, offer valid for last few hours, कुछ घंटों तक ही आपको ये डबल वैलिडिटी का ऑफर है। जितने भी लोग हैं जो अभी तक रह गए हैं, चूक गए हैं कि अभी तक bank महापैक उन्होंने नहीं लिया, तुरंत के तुरंत bank महापैक या कोई भी महापैक, ssc का महापैक, अड्डा का महापैक आप जरूर लें। और हाँ, एक बात का शुक्रिया, कल बहुत सारे लोगों ने अड्डा का महापैक लिया, इसका मतलब यह है कि बहुत सारे बिगिनर्स जो है ना वो अब हमारे साथ सेशन में जुड़ रहे हैं, ठीक है। तो फायदा है bank महापैक, आप देखिए double validity six plus six months की वैलिडिटी केवल 3450 में मिल रही है। एक साल का पूरा वैलिडिटी आपको 4350 में मिल रहा है। कोड आपको यूज करना है Y194। Code आपको कौन सा यूज करना है? Y194, ये वाला कोड आपको यूज करना है दोस्तों, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और bank महापैक प्लस में इसमें आपके NABARD, SEBI, SIDBI grade B, RBI grade B, SO के साथ साथ आपको एसबीआई, ibps, ये सब कुछ आपको आ जाएगा, ठीक है। इसकी प्राइस आपकी 6 मंथ्स की है, लगभग 5000 के आसपास इसकी प्राइस आपकी पड़ेगी, ठीक है, पूरे एक साल की। और अड्डा का महापैक जिसमें आपको bank, ssc, रेलवे सब आ जा रहा है, इसका 6 मंथ्स की प्राइस आपकी पता है कितनी पड़ रही है? 4350। तो सबसे मजेदार यही बात है कि अड्डा का महापैक जो 6 प्लस 6 मंथ्स की वैलिडिटी है, ठीक है ना, उसकी प्राइस आपको पड़ रही है 4350 और bank महापैक जो आपको 2 साल का वैलिडिटी है उसकी भी प्राइस आपकी पड़ रही है 4350। तो अब आपको थोड़ा सा दिमाग लगाएं कि जितने भी लोग हैं जो रह गए हैं डबल वैलिडिटी का ऑफर उठाने से, तुरंत के तुरंत जैसे ही मेरा सेशन खत्म होगा ये कोड इस्तेमाल करिएगा Y194 और तुरंत डबल वैलिडिटी इस्तेमाल करके महापैक ले लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम आ गए हैं आज के रैपिड फायर राउंड में, ठीक है। रैपिड फायर राउंड में हम लोग आ चुके हैं और पहला वर्ड जो आपको यहां पे मिलने वाला है रिवीजन वर्ड का वो है इनकॉन्टेस्टेबल। पहला वर्ड आपको कौन सा मिलने वाला है? इनकॉन्टेस्टेबल आपको मिलने वाला है। This is the first word, ठीक है, this is the first word, incontestable. फटाफट से स्टार्ट करिए, बताइए क्या होगा।
चलिए <clears throat> पहला वर्ड इनकॉन्टेस्टेबल। इनकॉन्टेस्टेबल की मीनिंग होती है निर्विवाद या फिर डाउटलेस। इनकॉन्टेस्टेबल की मीनिंग होती है निर्विवाद, डाउटलेस, ठीक है, शंकाहीन, आशंकाहीन, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है असेसमेंट। नेक्स्ट वर्ड है assessment. Next word is assessment. ठीक है, असेसमेंट। असेसमेंट की मीनिंग आपकी क्या होती है? मूल्यांकन या फिर एनालिसिस, ठीक है। असेसमेंट हो जाए, बोलते हैं ना कि ईयरली असेसमेंट होता है एम्प्लॉइज का, तब जाकर के उन्हें जो है वो कुछ uh, क्या बोलते हैं, उनके सैलरी में इजाफा होता है या फिर क्या होता है, तो वो होता है असेसमेंट, मतलब मूल्यांकन, एनालिसिस। अगला वर्ड है pronged, P R O N G E D, pronged, P R O N G E D, pronged, P R O N G E D, pronged. Pronged की मीनिंग क्या होती है? प्रॉन्ग्ड का मतलब आपको होता है कांटेदार या फिर पॉइंटेड। प्रॉन्ग्ड की मीनिंग होती है कांटेदार, बहुत ही पॉइंटेड, नुकीला, उसको बोलते हैं प्रॉन्ग्ड। अगला शब्द है ironic, I R O N I C, ironic, I R O N I C, ironic. चलिए, आयरनिक की मीनिंग आपकी क्या होगी? आयरनिक का मतलब देखो, ये आपका एडजेक्टिव आ गया, ध्यान रखिएगा, ये साथ साथ मैं ये भी बताते चलता हूं, अच्छा रहेगा। आयरनिक जो है ये एडजेक्टिव और इसका नाउन होता है आयरनी, ठीक है, इसका मतलब होता है व्यंग्यपूर्ण, है ना, मॉकिंग, व्यंग्यपूर्ण, mocking. Next word is antenatal, ये भी आपका एडजेक्टिव है, एंटीनेटल, एंटीनेटल, ठीक है, एंटीनेटल। एंटीनेटल की मीनिंग आपकी क्या होगी? एंटीनेटल का मतलब आपको होता है जन्म से पूर्व या फिर बिफोर बर्थ, है ना। मतलब जनरली क्या हो गया कि ऐसा नहीं कि कोई पूर्व, मतलब कोई व्यक्ति है उसके जन्म का पूर्व का नहीं, जो प्रेग्नेंट वुमन है जब उनकी बेबी जो है वो जन्म ले रही होती है तो जन्म लेने से पहले का जो पीरियड होता है ना, जो टाइम होता है, उसको हम बोल सकते हैं एंटीनेटल पीरियड, एंटीनेटल टाइम, ठीक है। Next word eminently, next word is eminently. अब एल वाई है तो एडवर्ब ही है, फटाफट से, ठीक है। एमिनेंटली मतलब ये क्या हो गया आपका एडवर्ब, ठीक है। चलिए, एमिनेंटली का मतलब होता है अत्यधिक या फिर एक्सट्रीमली, मतलब बहुत ज्यादा, एक्सट्रीमली, प्रोफ्यूजली, इंटेंसली, वो हम बोलते हैं एमिनेंटली। नेक्स्ट वर्ड है wrangling, W R A N G E L I N G.
रैंगलिंग, चलो ठीक है, रैंगलिंग, रैंगलिंग जो है ये देखो, ये नाउन और वर्ब ये दोनों सेंस में आएगा, ठीक है। तुम रैंगलिंग जो है वो एज अ नाउन भी बोल सकते हो या फिर रैंगल जो है वो एज अ वर्ब भी इसको आप लोग बोल सकते हो। तो रैंगल नाउन और एज अ वर्ब ये दोनों ही आपका आएगा। तकरार या फिर आर्ग्यूमेंट, उसको हम बोल सकते हैं wrangle, W R A N G L E, wrangle. अगला शब्द है आपके लिए लिखा हुआ है allude, A double L U D I N G, ये भी वर्ब है, ध्यान रखिएगा। अगला शब्द है allude, A double L U D I N G, ठीक है, अल्यूड वर्ब है ये, ध्यान रखना। अल्यूड, अल्यूड का मतलब होता है संकेत करना, इशारा करना, इंडिकेट करना, उसको हम बोल सकते हैं अल्यूड, ठीक है। अगला शब्द है फियास्को, ये हमारा नाउन है, fiasco, it is a noun, fiasco, this is a noun. Fiasco की मीनिंग आपकी क्या होती है? It is a noun. Fiasco का मतलब होता है फेलियर, असफलता, है ना, फेलियर, असफलता, उसको हम बोल सकते हैं फियास्को। कोई भी गड़बड़ी हो गई, बहुत अच्छा प्लान बनाया था वो गड़बड़ी हो गई, सो दैट गड़बड़ is also known as fiasco. Next word is trail, T R A I L, verb का फर्स्ट, मतलब फर्स्ट फॉर्म नहीं है, मैं बोल सकता हूं ये वर्ब का सेकंड और थर्ड फॉर्म है, we to और we three है। इसका फर्स्ट फॉर्म होगा trail, T R A I L. Trail का मतलब आपको क्या होता है? पीछा करना, है ना। ट्रेल का मतलब होता है फॉलो करना, पीछा करना, पिछड़ जाना, उसको हम बोल सकते हैं trail. Next word is kindred, adjective है। सर यही कैसे जानते हैं आप एडजेक्टिव है? इसलिए क्योंकि मीनिंग पता है तो मैं फटाफट से बोल देता हूं, ठीक है। और अगर आपको मीनिंग नहीं पता तो आप वर्ड्स के, अ, जो है वो इस्तेमाल से जानते हैं। किंड्रेड सोल्स, तो अगर इनके बाद कोई नाउन लिख दे रहे हो आप, फटाफट से कोई नाउन अगर आप लिख पा रहे हो तो फिर समझना ये एडजेक्टिव होगा। सो किंड्रेड सोल्स मतलब सजातीय आत्माएं, एक सजाती, सेम, ठीक है। अगला वर्ड है denouement, this is also a noun. Denouement ये भी नाउन है, डिनूमेंट, फटाफट से दोस्तों डिनूमेंट। डिनूमेंट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अंत, कंक्लूजन, समाप्ति, उसको हम बोल सकते हैं डिनूमेंट। अगला शब्द है रेपेशियस, अगला वर्ड है rapacious, R A P A C I O U S, rapacious, R A P A C I O U S, rapacious.
R A P A C I O S, rapacious. चलो रेपेशियस की मीनिंग होती है लालची या फिर ग्रीडी, लालची, ग्रीडी, है ना, उसको हम बोल सकते हैं रेपेशियस। अगला शब्द है galling, G A double L I N G, galling, G A double L I N G, galling, G A double L I N G, galling, ठीक है। चलो गॉलिंग का मतलब होता है गुस्ताखी करना, ठीक है, या फिर काफी ज्यादा इरिटेट कर देना, चिड़चिड़ा बना देना, परेशान करना, अनॉय करना, उसको हम बोल सकते हैं galling, G A double L I N G. अगला शब्द है डीबंक, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है और इसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होगा ईडी लगा दो, डीबंक्ड, डीबंक्ड, ठीक है, तो आंसर आएगा डीबंक। क्या होगा आंसर? <clears throat> डीबंक। चलो डीबंक का मतलब होता है पर्दाफाश करना, एक्सपोज करना, उसको हम बोल सकते हैं डीबंक, पर्दाफाश कर देना, एक्सपोज कर देना, दैट इज डीबंक। अगला शब्द है implore, I M P L O R E, implore, I M P L O R E, implore, implore. Implore का मतलब होता है प्रार्थना करना, रिक्वेस्ट करना, बीसीच, यही वाला वर्ड था कल, ये ध्यान में रखिएगा, ये काफी आता है बीसीच, ठीक है, इसका मतलब होता है प्रार्थना करना, ठीक है। एक और वर्ड भी आपको एग्जाम में आता है देखने को, एंट्रीट, ये सब सिनोनिम कल मैंने बताया था, लेकिन ये काफी एग्जाम में घूमते इसलिए मैंने बता दिया यहाँ पे। नेक्स्ट वर्ड है टोरपोर, ये भी आपका नाउन है, torpor, T O R P O R, T O R P O R, torpor. चलिए तोरपोर की मीनिंग आपकी क्या होती है? तोरपोर का मतलब होता है अकर्मण्यता, है ना, मतलब कि आलस जिसको हम बोल सकते हैं, अकर्मण्यता, inactiveness, laziness, that is torpor. अगला वर्ड है डॉफ्ड, ये आपका V2 या V3 है, ठीक है, ये आपका V2 है या फिर <clears throat> V3 है, doffed, D O double F E D, doffed. Doffed की मीनिंग क्या होगी? डॉफ का मतलब होता है उतारना, टेक ऑफ करना, ठीक है, कोई भी चीज, स्पेशली कोई भी पोशाक, जूते जो आपने पहन रखे हैं उसको उतारना, दैट इज डॉफ। नेक्स्ट आपके सामने आगे लिखा हुआ है outstrip. Next word is outstrip, O U T S T R I P, outstrip. अगला शब्द है आपके लिए लिखा हुआ है आउटस्ट्रिप। चलिए आउटस्ट्रिप का मतलब आपको क्या होता है? आगे निकल जाना, है ना, आगे निकल जाना, ओवरटेक कर लेना, उस सेंस में आएगा आउटस्ट्रिप, आगे बढ़ जाना, ओवरटेक कर लेना, ठीक है, उसको सरपास करके आगे निकल जाना, दैट इज आउटस्ट्रिप। लास्ट वर्ड है inimical, I N I M I C L, inimical.
I N I M I C A L, inimical, फटाफट से इनिमिकल। देखो इनिमिकल का मतलब दो, दो चीज, दो मीनिंग आपकी होती है। एक ये वाला मीनिंग जो मैंने लिखा हुआ है, हानिकारक, हार्मफुल, डेंजरस। दूसरा आपको शत्रुतापूर्ण भी होता है। जैसे भारत और पाकिस्तान के जो रिलेशंस हैं वो हमेशा इनिमिकल रहे हैं, मतलब बैरपूर्ण रहे हैं, शत्रुतापूर्ण आपके रहे हैं, ठीक है, डेंजरस रिलेशंस रहे हैं, तो वो सब सेंस में आएगा, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट पार्ट हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की तरफ, और पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपके सामने ये रहा कि quick, intelligent and funny reply to criticism. कोई भी एक क्रिटिसिज्म हुआ, उसका अगर आप एक बहुत ही क्विक, इंटेलिजेंट और फनी रिप्लाई देते हैं, बहुत सीरियसली नहीं, किसी भी क्रिटिसिज्म का आपके ऊपर जो क्रिटिसिज्म हुआ उसका आप एक अगर बहुत ही फनी सा रिप्लाई देते हैं लेकिन बहुत ही हाजिर जवाबी, उसको बोलते हैं रिपोस्टे। तो रिपोस्टे की हिंदी मीनिंग आपकी होती है हाजिर जवाबी। जैसे बीरबल के जितने भी आंसर्स होते हैं वो सब रिपोस्टे होते हैं। जैसे कि एक बार सुबह सुबह अकबर ने बीरबल से कहा कि अरे बीरबल, कल रात को मैंने एक सपना देखा और सपने में मैंने देखा कि हम दोनों नाली में पड़े हुए हैं, मैं शहद की नाली में पड़ा हुआ और तुम गंदे नाली में पड़े हुए हो। तो बीरबल ने कहा कि जी हुजूर, अब आप जहां पना है, आप राजा हैं भाई, आप कुछ भी देख सकते हैं। तो कल रात लेकिन मैंने भी एक सपना देखा कि हम दोनों नाली में पड़े हुए हैं और नाली में उठने के बाद, नाली से उठने के बाद हम लोग एक दूसरे को चाट रहे हैं, ठीक है। तो ये जो जवाब है हाजिर जवाबी, दिस इज रिपोस्टे, ठीक है। दूसरा वर्ड आपके सामने लिखा हुआ है one who demand strict conformity to rules. बोला जा रहा है कि एक ऐसा व्यक्ति जिसे रूल्स और रेगुलेशंस के प्रति स्ट्रिक्ट डिमांड वो रखता है, मतलब कि एकदम रूल्स और रेगुलेशंस आपको फॉलो करने ही करने हैं, चाहे वो किसी भी तरीके का रूल्स हो, किसी भी तरीके का रेगुलेशन हो, रूल्स के प्रति बिल्कुल एकदम स्ट्रिक्टनेस वो चाहता है। ऐसे व्यक्ति को हम लोग बोलते हैं मार्टिनेट। ऐसे व्यक्ति को हम लोग क्या बोलते हैं? मार्टिनेट, ठीक है। ये बहुत बार आपके ssc में आया है। नेक्स्ट वर्ड है आपका अ बेबी कैरेज। नेक्स्ट वर्ड है बेबी कैरेज। बेबी कैरेज की मीनिंग क्या होती है? बेबी कैरेज मीनिंग नहीं, बेबी कैरेज को हम लोग बोलते हैं पेरेम्बुलेटर, है ना। बेबी कैरेज को हम लोग बोलते हैं पेरेम्बुलेटर। छोटी सी गाड़ी टाइप की होती है ना, जिसमें छोटे छोटे बच्चों को जो है वो, जो है वो उसमें लेटा दिया जाता है और फिर लेकर कैसे ऐसे चलाते हैं, खुद भी चलते रहते हैं, टहलते रहते हैं, तो उसको बोलते हैं, उस गाड़ी को बोलते हैं पेरेम्बुलेटर, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसका जो वर्ब होता है वो होता है पेरेम्बुलेट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम आ गए पांच इडियम्स और फ्रेजल वर्ब की तरफ। पहला देखो लिखा हुआ when life gives you lemons, ठीक है। When life gives you lemons, देखो लाइफ गिव यू लेमन्स का मतलब होता है actually make the best out of difficulties, है ना। लाइफ गिव्स यू लेमन्स, इसका मतलब ये हो रहा है कि डिफिकल्टीज के बीच में भी आपको जो है वो बेस्ट जो है वो कुछ चीज आपकी बनानी है, when life gives you lemons, ठीक है। नेक्स्ट है गूज एग। गूज एग को हम लोग बोलते हैं जीरो।
गूज एग क्या बोलते हैं हम लोग उसको? उसको हम लोग जीरो बोलते हैं गूज एग को। नेक्स्ट है इन द लूप. ये अक्सर आप देखना ऑफिसेज में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है इन द लूप। जैसे कि बाई चांस मान लेते हैं कि कोई भी परेशानी हो रही है आपको, ठीक है, कहीं पे भी कोई भी परेशानी हो रही है तो आप अपने मैनेजर से मिले तो मैनेजर ने कहा कि एक काम करो, डायरेक्ट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को, है ना, डायरेक्ट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को एक लेटर लिखो और मुझे in the loop, keep me in the loop. In the loop का मतलब होता है कि उनको तो लिखोगे ही लिखोगे, मुझे भी थोड़ा सा बता देना कि क्या लिख रहे हो, तो मुझे जानकारी दे देना। तो इन द लूप का मतलब होता है actually to be aware of the information और द फैक्ट, उसको हम बोल सकते हैं इन द लूप, ठीक है, क्लियर। अच्छा नेक्स्ट है पाइप ड्रीम। पाइप ड्रीम का मतलब होता है कि कोई भी इम्पॉसिबल सा आपका सपना, कोई भी इम्पॉसिबिलिटी, उसको हम बोल सकते हैं पाइप ड्रीम। जैसे मैंने अभी कहा कि आप अभी, जैसे many students think that qualifying SBI PO in first attempt is a pipe dream, ठीक है, कि एसबीआई पीओ एग्जाम को पहले अटेम्प्ट में क्वालिफाई करना जो है वो एक पाइप ड्रीम है। या फिर specially people who have weak English या फिर who are weak in English, वो सोचते हैं कि क्वालिफाई करना एसबीआई पीओ जैसे एग्जामिनेशन को पहले अटेम्प्ट में ये पाइप ड्रीम है। और उनका सोचना कोई गलत नहीं है, क्योंकि एसबीआई पीओ का मतलब ही होता है आपकी इंग्लिश, एसबीआई पीओ की मतलब ही होती है आपकी इंग्लिश स्पेशली, ठीक है। जितने भी पीओ एग्जामिनेशन हैं, क्योंकि एसबीआई पीओ में आप खुद सोचो, सबसे पहले भाई बहुत जबरदस्त धाकड़ तरीके की इंग्लिश आती है यार उसमें, इतना तो श्योर है। आपको इंग्लिश में एक अच्छा कमांड रखना पड़ेगा, ये तो श्योर। आप घर बैठे चुपचाप दो चार घंटे पढ़ ले रहे हैं, आप केवल कॉन्सेप्ट पढ़ ले रहे हैं, ठीक है। जब से मैंने बोला है कि स्टूडेंट्स आप लोग मुझसे बात करें, मुझसे कांटेक्ट करें, तब से मैं अलग-अलग तरीके के स्टूडेंट से भी बात कर पा रहा हूं और अलग-अलग तरीके के प्रॉब्लम से बात कर पा रहा हूं। यार मतलब, मतलब सच में बताऊं, अगर मैं ये बात नहीं करता स्टूडेंट से तो समझ में नहीं आती कि किस किस तरीके के प्रॉब्लम्स वो फेस कर रहे हैं। मैं तो अगर अभी लिखना शुरू करूं तो मुझे लगता है कि मेरे पास अनगिनत प्रॉब्लम्स, टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स आ जाएंगे। एक दिन अगर मैं सेशन लूं ना एक घंटे का कि types of problems that student face, मुझे लग रहा है कि वो जबरदस्त एक सेशन जाएगा। बहुत अलग-अलग तरीके के मुझे जो है वो स्टूडेंट मिल रहे हैं, उनके अलग-अलग तरीके के प्रॉब्लम्स मिल रहे हैं। और ताजुब तब होती है जब वो अब तक वही गलत शेड्यूल फॉलो करते हुए आ रहे थे। वो तो अच्छा हो कि दिमाग में मेरे आए कि काम करिए, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, कुछ भी चीजें हो रही हैं तो मुझे कॉल करिएगा, बात कर लेंगे हम लोग, ठीक है। तो पाइप ड्रीम का मतलब होता है इम्पॉसिबिलिटी, ठीक। और स्टिकी फिंगर्स, चलो स्टिकी फिंगर्स का मतलब होता है चोर। स्टिकी फिंगर्स मतलब स्टील। जैसे हम बोल सकते हैं कि मैं, जैसे मेरा जो हमारे साहब हैं, ठीक है, सुपुत्र हैं, हर रोज जो है आ, उनके पास टोटल मैं बता दे रहा हूं 24 इरेजर्स थे, 24 इरेजर्स, ठीक है। कुछ दिनों पर, कुछ दिनों पहले 24 इरेजर्स हम लोग ने खरीद के उसको दिए थे एक बॉक्स में। आज के डेट में उसके बाद एक इरेजर है, सारे इरेजर गए कहां उसे पता ही नहीं चल पाता। उसे बोलता मुझे पता ही नहीं चल पाता कहां सारे इरेजर कहां गए, ठीक है, उसे पता ही नहीं चल पाता, ठीक है। बॉटल्स, दो बॉटल, एक बॉटल तो गायब ही हो गया, पता नहीं कहां, दूसरा बॉटल तो तोड़ के आ गया, ठीक। तो वो हमेशा जो कहता है कि I don't know where the erasers are, might be somebody have sticky fingers in my classroom. हो सकता है कि किसी के स्टिकी फिंगर्स हो, किसी ने चुरा लिया हो, ठीक है।
तो ये आ गया आपका इडियम्स और फ्रेज का स्लाइड, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़े, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं आज के एडिटोरियल वाले सेशन पे, एडिटोरियल vocab पे। लेकिन ध्यान रखिएगा the Hindu editorial by Santosh Ray, ये है वो टेलीग्राम ग्रुप, आप सब लोगों को ज्वाइन करना है दोस्तों, ठीक है। पीडीएफ वगैरह, क्लास लिंक वगैरह, सारा इंफॉर्मेशन मैं सब कुछ आपको यहाँ पे देता हूँ, the Hindu editorial by Santosh Ray, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और दोस्तों याद रखिएगा इंग्लिश की प्रॉब्लम के लिए मैक्सिमम लोगों ने भाई बहुत बहुत शुक्रिया, धीरे धीरे आपका विश्वास उड़ान प्रो की तरफ जो है वो बढ़ता चला हुआ जा रहा है। इसलिए क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि चीजों को समझने में आपको दिक्कत हो रही थी कि उड़ान प्रो आखिर है क्या। आप इससे पहले इंग्लिश का फाउंडेशन बैच आप लोग बहुत लेते थे, आपने उड़ान जो बैच है उसको आपने बहुत ही सर आंखों पे रखा, बहुत जबरदस्त। तो उड़ान 3.0 आपको आ चुका है, ये बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है 27 जुलाई से, इंग्लिश का फाउंडेशन बैच है, इंग्लिश का फाउंडेशन बैच है। इस बैच की प्राइस आप देखें 1320 और कोड लगाना है Y194, ठीक है। इंग्लिश का फाउंडेशन बैच, एक प्रॉब्लम आपकी दूर हो गई। दूसरी प्रॉब्लम बच्चों की ये रहती है कि सर जो है वो इंग्लिश का जो है वो सारा कॉन्सेप्ट तो कर लिया, जैसे कल कुछ बच्चों से मेरी बात हुई, लेकिन सर प्री मेंस के जब क्वेश्चंस करते हैं ना हम लोग एग्जाम के मॉक देते हैं तो वहां पे गलतियां होती हैं, बहुत ही गलती हो रही है वहां पे। तो उसके लिए एक दूसरा बैच में लेकर के आ रहा हूं आपको 1500 एमसीक्यू का बैच, ये आपका स्टार्ट हो रहा है 8 अगस्त से और इसमें डायरेक्ट एग्जाम ओरिएंटेड प्री और मेंस के क्वेश्चंस करेंगे 1500, ठीक है। इसकी प्राइस है 970 रुपीज, सेम कोड आपको लगाना है Y194, आप अलग अलग इसको जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। और इंग्लिश प्रो जो कि इंग्लिश का तीसरा सेक्शन जो लोगों को प्रॉब्लम क्रिएट करता है, आरसी, पैराजंबल मतलब रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस, सेंटेंस वाला नहीं पैराग्राफ वाला, और क्लोज टेस्ट, ये तीन सेक्शन जो आपके एग्जाम में बहुत जबरदस्त आते हैं। मेंस में पीओ के एग्जाम में 35 नंबर के पेपर में यही आता है 22 से 25 नंबर का, तो सोचो कितना इंपॉर्टेंट है ये। और इसी सेक्शन में मैक्सिमम स्टूडेंट्स आपके वीक होते हैं, तो इसको भी सही करने के लिए एक बैच ऑलरेडी मैं लेकर के आ गया हूं, 770 रुपीज इसकी प्राइस है, सेम कोड आपको लगाना है Y194। लेकिन उड़ान प्रो जो है वो सबके जबान पे इसलिए है क्योंकि ये बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है आपको कब से, ये बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है 27 जुलाई से, ध्यान देना कब से स्टार्ट हो रहा है, 27 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है और इसकी प्राइस है 760। और इस बैच में आपको उड़ान 3 भी मिलेगा, इस बैच में आपको इंग्लिश प्रो भी मिल रहा है और इसी बैच में आपको 1500 एमसीक्यू का बैच भी मिल रहा है। मतलब अगर ये तीनों आप अलग अलग अगर लेने गए तो it will cost you 3200 के आसपास, लेकिन उड़ान प्रो अगर आप यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं तो इसमें आपको ये तीनों के तीनों बैचेस मिलेंगे और इसकी प्राइस सिर्फ और सिर्फ 760 है। कोड आपको यूज करना है Y194, है ना। तो तुरंत के तुरंत उड़ान प्रो जो है वो आप लोग अभी से एनरोल करें ताकि इंग्लिश की सारी प्रॉब्लम्स आपकी दूर हो जाए। कोड आपको लगाना है Y194, ठीक है। और महापैक का तो आपको पता ही है कि offer valid last few hours तक है, कुछ ही घंटों तक है, इससे पहले कि लोग आकर के इस ऑफर्स को चेंज करें, जल्दी से जल्दी आप इसका फायदा उठाएं। सिक्स प्लस सिक्स मंथ की वैलिडिटी 3450 रुपीज में आप यहाँ पे ले सकते हैं और 2 साल की सब्सक्रिप्शन आप केवल 4350 में, कोड लगाना है Y194। जितने भी लोग हैं अड्डा का महापैक, ssc का महापैक, bank महापैक प्लस, जिनके पास भी नहीं है तुरंत के तुरंत लें। सारे प्रो बैचेस, सारे डिस्क्रिप्टिव, सारा का सारा gd इंटरव्यू, प्री मेंस, हर एक एग्जाम का बैच सब आपका bank महापैक में आ जाएगा। ध्यान रखिएगा, कुछ अलग से नहीं लेना है, Y194, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब हम आते हैं 20 एडिटोरियल वर्ड्स पे।
पहला स्लाइड, पहला वर्ड आप सब लोगों के सामने आ चुका है, stint, S T I N T. कुछ दिनों तक अभी आपको ये वर्ड काफी ज्यादा सुनने को मिलेगा, स्टिंट वाला word, S T I N T, stint वाला वर्ड। क्यों? इसलिए क्योंकि जाहिर सी बात है पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है, ठीक है, महिला, और मतलब महिला राष्ट्रपति बनी है मुर्मू जी, ठीक है, और सेकंड जो है वो वुमेन आपका है, second women to be the president of India, the highest office जो अभी होल्ड कर रही है। सो स्टिंट का मतलब होता है कार्यकाल या फिर टर्म, ठीक है, ड्यूरेशन, स्पेल। तो she will be president for the, she will be president for a stint of five years, ठीक है, पांच साल के लिए वो प्रेसिडेंट रहेंगी। कार्यकाल, टर्म, ड्यूरेशन, स्पेल, ये इसके सिनोनिम होंगे। नेक्स्ट आपका वर्ड है लिखा हुआ है फाउंडिंग। चलो ये आपका वर्ब भी है और आपका एडजेक्टिव भी है, ठीक है। जैसे कि आज के एडिटोरियल में आपको लिखा हुआ है फाउंडिंग फादर, मतलब स्थापना करने वाले, स्थापना करने वाले। तो फाउंडिंग का मतलब आपको हो गया स्थापना करने वाले। He is the one of the founding members, मतलब कि वो जो है वो जिन्होंने स्थापना की थी उन स्थापना करने वाले मेंबर्स में से एक है। तो फाउंडिंग अगर आप पूरा एक वर्ड लेके चल रहे हैं तो ये आपका एडजेक्टिव हो सकता है जिसका मतलब होता है स्थापना करने वाला। और फाउंडिंग अगर आप वर्ब का आईएनजी लेके चलोगे, जिसका वर्ब का फर्स्ट होगा found, F O U N D, तो उसका मतलब आपको होता है स्थापना करना। जैसे कि राजा राम मोहन रॉय फाउंडेड, उन्होंने स्थापना की, या फिर दयानंद सरस्वती फाउंडेड आर्य समाज, दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की, फाउंडेड, ठीक है। तो वो वाला सेंस आपका आएगा, स्थापना करना, स्टैब्लिश करना, ठीक है, इंस्टीट्यूट करना, इनिशिएट करना। अगला शब्द है cognizant, C O Z N I Z A N T, cognizant. Cognizant का मतलब होता है अवेयर, कॉग्निजेंट का मतलब होता है अवेयर, जानकार, ठीक है। जैसे हम अभी बोले कि you must be cognizant, you must be cognizant of the cut off and the syllabus of each subject in your exam. You must be cognizant of the cut off, syllabus, previous year analysis, ठीक है, and tips, tips and tricks of all the subjects in your examination. मतलब आपके एग्जामिनेशन में जितने भी सब्जेक्ट्स आते हैं, आप उन सारे सब्जेक्ट्स के आपको उनके कट ऑफ, उनका सिलेबस, उनका प्रीवियस ईयर एनालिसिस, इन सब के बारे में आपको कॉग्निजेंट होना पड़ेगा, जानकार होना पड़ेगा, अवेयर होना पड़ेगा, अप कॉन्शियस होना पड़ेगा, अप्राइज्ड होना पड़ेगा। याद रखिएगा अप्राइज्ड एक बहुत ही बढ़िया सा वर्ड है। अप्राइज का मतलब भी होता है कि इंफॉर्म्ड होना, सूचित होना, उसको भी हम बोल सकते हैं अप्राइज्ड। नेक्स्ट वर्ड है अक्यूटली। अक्यूटली का मतलब होता है बहुत ही तीव्रता से, बहुत ही एक्सट्रीमली, बहुत ही मार्केडली, बहुत ही इंटेंसली, उसको हम बोल सकते हैं अक्यूटली। जैसे हम बोल सकते हैं कि I feel acutely for you, ठीक है। लड़का ने लड़की से कहा, the boy said to the girl that he felt acutely for her, मतलब वो उसके लिए बहुत तीव्रता से कुछ फील करता है, ठीक है, एक्सट्रीमली, इंटेंसली, मार्केडली, एट एट अच्छा एडवर्ब है ये, सॉरी, अक्यूट हो जाएगा आपका एडजेक्टिव। नेक्स्ट वर्ड है आर्टिक्यूलेटेड। अब देखो ये दो वर्ड आपके आते हैं, दो मीनिंग में आते हैं आपका आर्टिक्यूलेटेड। आर्टिक्यूलेटेड अगर आ गया जो कि वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ठीक है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है, इसका फर्स्ट का फर्स्ट फॉर्म होता है आर्टिकुलेट। इसका मतलब होता है साफ साफ बोलना। जैसे मैंने कहा कि my daughter is two years old, ठीक है, मतलब एक सेंटेंस मैंने बोला, वैसे चार महीने की है, लेकिन मैं अगर बोलूं कि मेरी डॉटर जो है वो दो साल की है, my daughter is four years old, ठीक है, still she articulates each and every word very clearly, ठीक है, फिर भी वो जो है हर एक वर्ड को बहुत ही साफ जो है वो ढंग से बोलती है, बहुत ही क्लियरली बोलती है। तो आर्टिकुलेट का मतलब होता है साफ बोलना, क्लियर बोलना, एक्सप्रेस करना, कम्युनिकेट करना, इनंशिएट करना। इनंशिएट का भी मतलब होता है साफ कुछ बोलना। एलुसिडेट का भी मतलब होता है क्लियरली कुछ चीज क्लियर करना, ठीक है। तो इनंशिएट का मतलब साफ साफ बोलना। ये आपका हो गया बोलने के सेंस में वर्ब। आर्टिकुलेट एक एडजेक्टिव भी है। जैसे अगर मैं बोलूं कि आ, क्या नाम इनका, Mister Shashi Tharoor is an articulate speaker. Mister Shashi Tharoor जब एक आर्टिकुलेट स्पीकर है, इसका मतलब वो एक बहुत ही सुस्पष्ट वक्ता है। तो आर्टिकुलेट एज एन एडजेक्टिव का मतलब होता है सुस्पष्ट, बिल्कुल क्लियर, एकदम कैंडिड, स्पष्ट, ट्रांसपेरेंट, ठीक है, उसको हम बोल सकते हैं आर्टिकुलेट। तो ये ध्यान रखिएगा, दो अलग अलग मीनिंग में इस्तेमाल होते हैं। सेकंड स्लाइड पे आते हैं। पहला वर्ड आपके सामने आ गया, लिखा हुआ है इनविगोरेट। अच्छा, इनविगोरेट का मतलब क्या होता है? कभी आपने देखा होगा कि ड्यूरिंग समर, ठीक है, when people become tired, when people become tired, they drink juice or uh, glucose and it invigorates it them. It invigorates them. मतलब क्या होता है कि देखना होगा गर्मी के दिनों में जनरली जब लोग बिल्कुल बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट हो जाते हैं, थक जाते हैं, when people become tired, they take juice और glucose and it invigorates them. और ये उनको क्या करता है, बिल्कुल उनके शरीर में स्फूर्ति ला देता है, ये उनको बिल्कुल एकदम जान डाल देता है उनके आ, मतलब उनके शरीर में, ठीक है ना। तो उनको बहुत ज्यादा और ज्यादा सुदृढ़ बनाना, सुबल बना देता है, जान जो है वो फूंक देता है, है ना, एनर्जी एनर्जाइज कर देता है उन्हें, रिफ्रेश कर देता है, उस सेंस में आएगा इनविगोरेट, ठीक है, एनर्जाइज, ठीक है, जान डाल देना, एनर्जाइज कर देना, फोर्टिफाई करना, रीफाई करना, ये दोनों बहुत शानदार सिनोनिम है, ठीक है। हम लोग अक्सर बोलते हैं ना कि यार पढ़ते पढ़ते ना दिमाग खराब हो गया, जा रहे हैं थोड़ा सा थोड़ा सा फ्रेश होने, थोड़ा सा रिफ्रेश होने, तो वो पढ़ते हैं दो घंटा और रिफ्रेश होते हैं पांच घंटा, है ना। नेक्स्ट वर्ड है, लिखा हुआ है gauge, G A U G E, G A U G E, gauge, और इसका ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है gauge, G A U G E, और वर्ब का I N G आपका हो गया तो I N G आ गया। गॉज का मतलब होता है मापना। It's impossible to gauge a mother's love, ठीक है, एक मां के प्यार को, it's impossible to gauge a mother's love, एक मां के प्यार को नापना असंभव है, ठीक है ना। तो गॉज का मतलब होता है नापना, मेजर करना, काउंट करना, कैलकुलेट करना, कंप्यूट करना, क्वांटिफाई करना, ये सब सेंस में आएंगे। अगला शब्द है लीवे। आहा, मेरा बहुत ही पसंदीदा वर्ड लीवे। लीवे का मतलब होता है स्वतंत्रता, हमें आजादी, हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी मिली, we got leeway in 1947। बिल्कुल गलत स्टेटमेंट। ये वो परफेक्ट एग्जांपल है जहां जिस वजह से मैं हमेशा चिल्लाता रहता हूं कि दोस्तों प्लीज सेशन को लाइव अटेंड करिए।
या फिर अगर लाइव अटेंड नहीं कर पा रहे हैं तो रिकॉर्डेड देखिए, लेकिन देखिए जरूर, केवल पीडीएफ से काम नहीं चलने वाला, क्योंकि अगर पीडीएफ आपने लिया है तो पीडीएफ में इसकी मीनिंग आपको दिखेगी स्वतंत्रता, फ्रीडम। और अगर कहीं पे एक सेंटेंस आया कि भारत को आजादी मिली 1947 में, तो आप जरूर लिख देंगे उस वक्त कि इंडिया गॉट लीवे इन 1947, जो कि बिल्कुल गलत सेंटेंस होगा, क्योंकि लीवे का मतलब जो स्वतंत्रता और फ्रीडम आपका होता है वो कंफर्ट वाले सेंस में आता है कि बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स हो गए तो थोड़ा आजादी, थोड़ी छूट तो मिलनी चाहिए यार, उस वाले सेंस में हम लोग इस्तेमाल करते हैं लीवे। ठीक है, जैसे कि आ, आ, जैसे हम बोल सकते हैं कि to complete the project all the employees worked 15 hours a day. ठीक है, मतलब उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए 15 आवर्स अ डे, एक दिन में 15 घंटे जो है वो लोगों ने काम किया। Now it's time to give them the leeway, अब वक्त आ गया है कि उनको कुछ लीवे दिया जाए, कुछ कंफर्ट, कुछ छूट दिया जाए, ठीक है, स्कोप दिया जाए, कुछ लैटिट्यूड दिया जाए, कुछ आराम दिया जाए उन्हें, ठीक है, इस सेंस में इस्तेमाल होगा। नेक्स्ट वर्ड है इलेटेड। अच्छा, इलेटेड का मतलब आपको क्या होता है? खुश कर देना, इलेटेड। ठीक है, the news of my when I qualified SBI PO examination, the news elated my family members. जब मैंने sbi po examinations को, ibps PO examination, clerk examination, SBI clerk examination, जो कि आपका अगला एग्जामिनेशन है, ठीक है, जब उसको मैंने क्लियर किया तो मेरे सारे घर वाले जो है वो इलेटेड हो गए, बिल्कुल खुश हो गए, एकदम उल्लसित हो गए, एकदम खुश हो गए, डिलाइटेड हो गए, एक्स हिलारेट हो गए, थ्रिल हो गए। आपने कभी सोचा यार, सच में जरा सा सोचो, क्लियर हो गया एग्जाम, इसके बाद का एग्जामिनेशन जब वो आपका आ रहा है एसबीआई क्लर्क का, ibps क्लर्क का, कल एक लड़की ने मुझे कॉल किया था, उससे बात हुई 5-10 मिनट, मैंने उसको डांटा भी बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है, उनका प्रिपरेशन नहीं हो पाया इसलिए वो ibps क्लर्क का फॉर्म फिल नहीं किया। सोचे नहीं सर मेरा क्लर्क नहीं हो पा रहा है तो मेरा, मैं अगले साल क्लर्क दूँगी और इस बार मैं अभी इंग्लिश पे थोड़ा ज्यादा टाइम मिल जा रहा है, समझ में नहीं आ रहा, समय नहीं बच रहा। अरे समय क्या तुम्हें 3 दिन चाहिए, 72 घंटे चाहिए क्या एक दिन में? जो एग्जाम निकालते हैं, क्लियर करते हैं, जो जिन्होंने बड़े-बड़े काम किए उनके पास भी 24 घंटे और आपके पास भी 24 घंटे। आपको मेकअप करना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा कि आप किस तरीके से चीजों को लेकर के जाएँगे, आपको भी डिपेंड करता है। तो लास्ट डे के दिन मैंने उसे जो है वो फॉर्म फिलअप करवाया। ध्यान रखिएगा, है ना, सोचिए जरा सा, जब आप एग्जाम क्वालिफाई करते हैं और ये न्यूज जब आपके घर वालों को, स्पेशली आपके माँ बाप को मिलती है, तो यार मुझे नहीं लग रहा है कि कोई भी फीता जो है वो उनके सीने को उस समय माप पाता होगा, इतना चौड़ा हो जाएगा, इतना, ठीक है। और इसीलिए मैं कहता हूं यार दोस्तों, और तभी जाकर के याद रखिएगा, मैं कहता हूं कि इंग्लिश जो है वो प्रॉब्लम मत क्रिएट कर देना, ठीक है। अगर इंग्लिश में वीक है, आँख बंद करके ट्रस्ट करिए मेरे ऊपर, जितनी इंग्लिश की परेशानियाँ वो सब मैंने एक बैच में ला करके आपको रख दिया है, that is Udaan pro, है ना। उस बैच को मिस मत करना, मैं बार बार आपको बता रहा हूं, उड़ान प्रो को तुरंत आज के आज ही ज्वाइन करिए उस बैच को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड आपके सामने आ रहा है erosion, I E R O S I O N, erosion. Erosion का मतलब होता है कटाव या फिर रिडक्शन, उसे हम बोल सकते हैं इरोजन। इसका वर्ब होता है इरोड, ई आर ओ डी, धीरे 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 कटना। जैसे हम अभी बोल सकते हैं कि आ, दी अल्ट्रा दी जैसे हम बोल सकते हैं कि द ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, the global warming, global warming is the reason behind, is the reason behind the erosion of ozone layer. Global warming जो है, ठीक है, वही कारण है, इरोजन का कारण है, किसका? ओजोन लेयर के इरोजन के कारण, पीछे का कारण क्या है? Global warming. तो कटाव, रिडक्शन, डिप्लीशन, ये वाला वर्ड याद रखना, डिप्लीशन और एब्रेशन, इन दोनों का एब्रेशन, एब्रेशन, डिप्लीशन, इन दोनों का ही मतलब आपका होता है धीरे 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 कटाव, कटते जाना धीरे धीरे, ठीक है जी। ये दो स्लाइड हो गई, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, तीसरी स्लाइड की तरफ। और तीसरा स्लाइड, पहला वर्ड है एक्सपर्गेट, बहुत शानदार वर्ड है एक्सपर्गेट। एक्सपर्गेट का मतलब होता है संशोधन करना, अमेंड करना, रेक्टिफाई करना। The government wanted to expurgate the farm laws but the farmers wanted to repeal it. सरकार चाहती थी एक्सपर्गेट करना फार्म लॉज को, संशोधन करना, अमेंड करना, रेक्टिफाई करना चाहती थी, लेकिन फार्मर चाहते थे पूरी तरीके से उसको हटाना। सो एक्सपर्गेट संशोधन करना, सेंसर करना, एडिफाई करना, ये बहुत बहुत शानदार वर्ड्स है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। एडिफाई, कुछ गलती सुधारना, उसको बोल सकते हैं एडिफाई। अगला वर्ड है लैबिरिंथ, ये नाउन है, नेगेटिव सेंस में आपका इसलिए आ रहा है क्योंकि इसका मतलब होता है कंफ्यूजन, भूल भुलैया, ठीक है। तेरी आंखें भूल भुलैया, तेरी बातें भूल भुलैया, तेरी गलियों की सपनों में I can go crazy for you, कुछ इस तरीके से गाना था, है ना, मतलब भूल भुलैया, कंफ्यूजन, बिविल्डरमेंट, परेशानी, उलझन, उसको हम बोल सकते हैं लैबिरिंथ, भूल भुलैया, confusion. After graduation, there are many students who, uh, find themselves, who find themselves in labyrinth, especially after graduation. बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो ग्रेजुएशन के बाद अपने आप को भूल भुलैया में पाते हैं कि जाएं कहां, है ना, जाऊं कहां, है ना, वो वाला। सो भूल भुलैया इंग्लिश आपकी होगी मेज या फिर कोनंड्रम। बहुत शानदार वर्ड है। कोनंड्रम का मतलब होता है पहेली। मेरी जिंदगी एक पहेली बन गई है, मेरी जिंदगी है क्या, एक कटी पतंग है, भूल भुलैया, ठीक है। So that is maze और कोनंड्रम, नाउन है, नेगेटिव सेंस में आएगा। नेक्स्ट वर्ड है बुलिश। पता है कल आ, मैं भी थोड़ा परेशान रहता हूँ, फैमिली थोड़ी सी आ, अभी सबकी तबीयत खराब ही चल रही है, even my wife, my daughter, ठीक है, बोथ आर सिक, ठीक है, and there is no one apart from me to take care of them. तो मेरी मम्मी जो है वो मुझे हमेशा वो बोलती हैं कि ठीक है परेशानियां रहेंगे, लेकिन अगर उनमें तुम और ज्यादा दुखी होते चले गए ना तो वो परेशानियां और मतलब मल्टीफोल्ड हो जाती हैं। इसलिए दुख हो सुख हो कुछ भी हो, हर हर जगह हर हर टाइम पे अपने चेहरे पे मुस्कुराहट रखना। देखना दुख के बादल ये तो जाएंगे जरूर, लेकिन जितने समय में जाएंगे ना उतने समय में भी तुम्हें परेशानी इतनी ज्यादा होगी नहीं अगर चेहरे पे मुस्कुराहट रहेगी, है ना। वो कहते हैं ना कि चार्ली चैपलिन जो है, आप लोगों ने सुना होगा चार्ली चैपलिन, उनका जो सबसे बड़ा स्टेटमेंट है, और ये स्टेटमेंट मैं बता रहा हूं मुझे किसने बताया, चार्ली चैपलिन का ये कहना है कि मेरे लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स हैं, मेरी लाइफ में जो है ना, my life is full of difficulties and problems, but probably my lips do not know, है ना। मतलब क्या होता है कि शायद मेरी जिंदगी में बहुत प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि इसकी खबर मेरे होंठों को है नहीं, जो हमेशा मुस्कुराते रहते हैं। और ये बात पता है मुझे किसने बताई? चार्ली चैपलिन का ये लाइन, ये मुझे मेरे बेटे ने बताया कल।
ठीक है, उदास बैठे हुए थे थोड़ा सा, तो मेरे बेटे ने कल बात मुझे बताया, he is 8 years old, ठीक है। सो बुलिश का मतलब होता है वेरी एकदम आशावादी होना, होपफुल होकर रहना, बायंट होना, सैंगविन होना, ठीक है, जैसे हम बोल सकते हैं bullish. Every aspirant must be bullish, every aspirant must bullish, या फिर every single individual must be bullish throughout his life. हमेशा उसको आशावादी होना पड़ेगा, नेगेटिविटी से कुछ नहीं हासिल होने वाला। अगला शब्द है candour, C A N D O R, candour. Candour का मतलब होता है स्पष्टवादिता, स्पष्टवादिता। Sir whatever you speak it is full of candour, ठीक है, या फिर sir your speech is full of candour, आपकी जो स्पीच है स्पष्टवादिता से बिल्कुल भरी हुई होती है, ऑनेस्टी से भरी हुई होती है, बिल्कुल ईमानदार, ऑनेस्टी, क्लैरिटी, सिंसेरिटी, फ्रैंकनेस, उसको हम बोल सकते हैं कैंडर, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने आएगा, लिखा हुआ है लैंगर। पहला आया कैंडर, दूसरा आया लैंगर। लैंगर का मतलब होता है थकान या फिर tiredness. After, uh, doing the day's work, after doing the day's work I was filled with languor, ठीक है ना, मतलब पूरे दिन भर के काम करने के पश्चात I was filled with languor, मतलब I was full of languor, मैं बिल्कुल एकदम थकान से मैं भर गया, ठीक है। I was suffering from languor, मतलब मुझे बहुत थकान हो गई, टायर्डनेस हो गया। अब इसके सिनोनिम याद रखना, एनुई और इनर्वेशन। इनर्वेशन का भी मतलब थकान, एनुई का मतलब भी थकान। देखो कितने शानदार वर्ड्स मैं आपको दे रहा हूं यहाँ पे। अरे हम कौन है देने वाले यार, ये ऑलरेडी वर्ड्स बने हुए हैं, मैं आपको यहाँ पे लिखवा रहा हूं बस, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा, लैंगर मतलब एनुई, थकान, ठीक है, ये आपका नाउन हो गया। अब हम चलते हैं, देखो 2000 बच्चे हमारे साथ अभी लाइव है, चलते हैं हम लोग चौथी स्लाइड की तरफ। चौथी स्लाइड की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले एक वादा, ये रहा वो वादा, ग्रामर स्पेशल। कल बहुत सारे लोगों का मैसेज आया और मुझे लगा कि एक बहुत ही अच्छी सी चीज मैंने यहाँ पे की थी। ग्रामर स्पेशल जो है वो कल मैंने लाया था और एक इजी लेवल का ग्रामर स्पेशल मैंने क्वेश्चन किया था कि ग्रामर में आपकी नॉलेज कितनी अच्छी है ये पता चलेगा। 30 क्वेश्चंस ग्रामर के कर हम लोगों ने किए थे और आज भी हम लोग करने वाले हैं ग्रामर स्पेशल 30 क्वेश्चन पूरा। टारगेट यही हमारा कि 30 बाई 30, क्या आपकी ग्रामर इतनी अच्छी है कि आप 30 में से 30 ला सकते हैं? IBPS clerk, IBPS PO, SBI clerk, SBI PO, इन सारे एग्जामिनेशंस के लिए दोस्तों परफेक्ट है। 11 बजे आप इसके टाइमिंग देख सकते हैं, सुबह 11 बजे आप सब लोगों को मेरे साथ जुड़ना है। इन 2000 बच्चे, 2100 बच्चे मेरे साथ अभी लाइव हैं, जितने लोग हैं उन सब लोगों को याद रखिए, कसम है अपने अपने एक्सपेक्टेशंस की, है ना, अपने मम्मी पापा की उन आशाओं की कि इस सेशन को छोड़ना नहीं है। इंग्लिश को लेकर के मैं बहुत परेशान हूं, मैं नहीं चाहता हूं कि आपको मैं परेशान करूं, इसलिए ग्रामर स्पेशल ये चेक करने के लिए कि आपकी ग्रामर कितनी अच्छी है आज पता चलेगा। 30 में से 30 सबका टारगेट है, 29 भी एक्सेप्टेबल नहीं है, ध्यान रखिएगा 30 में से 30, क्योंकि सारे क्वेश्चंस ग्रामर बेस्ड, ठीक है। आज सुबह 11 बजे, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं चौथी स्लाइड। पहला वर्ड आप सब लोगों के सामने लिखा हुआ है बीरेट। दोस्तों दो वर्ड होता है, एक होता है आई रेट, एक होता है बी रेट। एक होता है आई रेट, एक होता है बी रेट। आई रेट का मतलब होता है बहुत ही चिड़चिड़ा, बहुत ही गुस्सैल, एडजेक्टिव है वो, नेगेटिव सेंस। बी रेट का मतलब होता है डांटना, स्कोल्ड करना। The principal berated all the students for making a noise. Student ने सारे स्टूडेंट्स को हल्ला गुल्ला करने की वजह से डांटा, स्कोल्ड किया। दोनों सिनोनिम याद रखना इसको, रिप्रिमांड और लैम्बास्ट। लैम्बास्ट का तो मतलब होता है लताड़ना पकड़ के, है ना, बहुत खरी खोटी सुनाना, बहुत जबरदस्त जो है वो आपको डांटना, उसको बोल सकते हैं रिप्रिमांड या फिर लैम्बास्ट। अगला शब्द लिखा हुआ है डाइग्रेस। डाइग्रेस का मतलब मुड़ जाना या फिर टर्न कर जाना। बहुत बार ऐसा होता है ना कि हम लोग जो है वो वो क्या बोलते हैं, मोबाइल से देख करके हम लोग चल रहे होते हैं, गूगल से देख करके मैप्स हम लोग चल रहे होते हैं, और अचानक सामने कोई टर्न आ रहा होता है तो पता नहीं चलता और हम लोग उसके आगे निकल जाते हैं और हमें पीछे ही मुड़ना होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि okay, the lane, the lane, we pass the lane where we had to digress, ठीक है, we passed the lane, मतलब हम लोग लेन को पास कर गए जहां पे हमें डाइग्रेस करना था, जहां पे मुड़ना था, टर्न करना था, डेविएट करना था, ठीक है। अब देखो एनोमली का भी मतलब होता है बिल्कुल एकदम जो राइट नॉर्मल पाथ जा रहे हैं उससे हट जाना, उसको भी हम लोग बोल सकते हैं एनोमली। नेक्स्ट वर्ड है लार्जेस्ट। लार्जेस्ट जो वो एक नाउन है, पॉजिटिव वर्ड आएगा, इसका मतलब होता है उदारता, काइंडनेस, ठीक है। जैसे हम बोल सकते हैं nature is known for its के लिए जानी जाती है, इसकी काइंडनेस के लिए जानी जाती है। नेचर ने, प्रकृति ने हमें बहुत कुछ दिया है। सिनोनिम देखो, जेनरोसिटी या फिर मैग्नानिमिटी, जेनरोसिटी या फिर मैग्नानिमिटी, उदारता, दयालुता, वो हम लोग बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है benison, B E N I S, B E N I S O N, one who takes care, one who respects his parents, God's benison falls on him, ठीक है। मतलब एक व्यक्ति जो अपने माता पिता को रेस्पेक्ट करता है, माता पिता को पूजता है, one who worships, one who worships his parents, God's benison falls on him, मतलब भगवान का आशीर्वाद भी उसके ऊपर गिरता है। बेनिसन, आशीर्वाद, बून, ब्लेसिंग, बेनेडिक्शन, ये सब इसके सिनोनिम होंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड आपके लिए लिखा हुआ है shove, S H O V E, shove. Shove का मतलब आपको क्या होता है, धक्का मुक्की करना। शोव की मीनिंग आपकी क्या होती है, बहुत ही धक्का मुक्की करना। स्पेशली मैं आपको सिचुएशन याद दिलाता हूं, आप बोलोगे कि हाँ सर बिल्कुल सही है। बस, भीड़ बस में आप लोग चढ़े होंगे, है ना, भीड़ बस में आप लोग चढ़े होंगे, तो भीड़ बस में जब आप लोग चढ़ते हैं तो कितनी धक्का मुक्की होती है दोस्तों, कितनी धक्का मुक्की होती है, होती है ना। तो उस धक्का मुक्की को हम लोग बोलते हैं शोव। जैसे कि हमने बोला कि <clears throat> हमने अभी बोला कि people started shoving me in the crowded bus, ठीक है, people started shoving me in the crowded bus, मतलब बिल्कुल मेरे से धक्का पीछे करने लगे, मेरे जोर से मुझे धकेलने लगे, उसको हम बोल सकते हैं शोव, S H O V E. ये हो गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। इसमें ईडी लगा दोगे, डी लगा दोगे तो सेकंड और थर्ड फॉर्म हो जाएगा शोव्ड, ठीक है। धक्का मुक्की करना, पुश हार्ड, जोल्ट, जॉसल, ये इसके सिनोनिम हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सारा का सारा याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बढ़िया आपको सिनोनिम्स मैंने दिए हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा, तभी जाकर के आप बार बार उसको रिवाइज कर सकते हैं स्क्रीनशॉट को मोबाइल से, अदरवाइज ये पूरा का पूरा एक एक वर्ड रिवाइज करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए अब हम लोग आ गए आज के एडिटोरियल पे, मैडम प्रेसिडेंट, ये वाला आज का एडिटोरियल है। लेकिन याद रखिएगा जितने भी लोग हैं जो अभी सेशन छोड़ के जा रहे हैं, ठीक है, डबल वैलिडिटी का ऑफर आप सब लोगों के लिए है यहाँ पे, ठीक है। और इससे पहले कि लोग आकर के इस ऑफर को चेंज करें, तुरंत ये सेशन अगर आप अभी छोड़ रहे हैं तो जाकर सबसे पहले डबल वायलिटी तुरंत के तुरंत आप लोगों को यहाँ पे लेना है। अड्डा का महापैक, ssc का महापैक, bank का महापैक, जो भी आप लें तुरंत के तुरंत, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं ये वाला कि <clears throat> मैडम प्रेसिडेंट आज के इस एडिटोरियल में क्या है। ओके, बोला गया है कि the election of Draupadi Murmu should lead to more attention on the rights of tribals people. ठीक है, ट्राइब्स पीपल। बोला गया है कि द्रौपदी मुर्मू का जो इलेक्शन है, ठीक है, शुड लीड, इसकी वजह से क्या होना चाहिए, इलेक्शन की वजह से रास्ता बनना चाहिए, इलेक्शन की वजह से क्या होना चाहिए, और ज्यादा अटेंशन मिलना चाहिए जो ट्राइब लोग हैं, जो ट्राइबल लोग हैं, उनके अधिकारों के कॉन्टेक्स्ट में, है ना, उनके अधिकारों के कॉन्टेक्स्ट में और ज्यादा अटेंटिव होने की जरूरत पड़ेगी। मैडम प्रेसिडेंट मतलब द्रौपदी मुर्मू का इलेक्शन ये बता रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है वो भी एक ट्राइबल जो है वो इससे आई है, ठीक है, कम्युनिटीज आई हैं, तो जब ट्राइबल कम्युनिटीज आकर के जो है वो देश का जो है बिल्कुल हाईएस्ट ऑफिस वो संभाल रही है, इसका मतलब अब लीड कहां पे मिल रही है कि शायद अब ट्राइब जो लोग हैं उनके अधिकारों का जो है वो थोड़ा सा अटेंटिवली उनको देखा जाएगा, ठीक है। चलिए अब ये आ गया हमारा स्लाइड, चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। <clears throat> The election of Draupadi Murmu as India's 15th president is rich in symbolism. बोला जा रहा है कि द्रौपदी मुर्मू का जो इलेक्शन है इंडिया के 15वीं राष्ट्रपति के रूप में, वो सांकेतिक, सांकेतिक भाषा का अगर हम बात करें तो बिल्कुल भरा हुआ है सिंबोलिज्म से, अलग-अलग चीजों की तरफ संकेत करता है। In the 75th year of country's independence, बोला जा रहा है कि भारत के स्वतंत्रता के 75वें साल में Miss Murmu becomes the second women, Miss Murmu जो है वो दूसरी महिला बन रही है टू ऑक्यूपाई द राष्ट्रपति भवन, मतलब प्रेसिडेंट बन रही है वो, and the first member of a tribal community, और ट्राइबल कम्युनिटी की पहली मेंबर वो बनी है ऐसा करने वाली। Her membership of the Santhal tribe is in focus, इसलिए उनका जो संथाल ट्राइब से उनकी जो मेंबरशिप हुई है अब वो काफी लाइमलाइट में है, फोकस में है। She has risen through the ranks in the Bharatiya Janata Party, बोला जा रहा है कि बीजेपी में उनका जो रैंक है वो काफी बढ़ता हुआ जा रहा है। As has shown a mind of her own during her stint, और उन्होंने अपने दिमाग, अपने माइंड, अपने नॉलेज का भी परिचय दिया था ड्यूरिंग हर स्टिंट, अपने गवर्नर, ड्यूरिंग हर स्टिंट मतलब अपने कार्यकाल में, किसका, as a governor of Jharkhand, Jharkhand के गवर्नर के कार्यकाल में उन्होंने अपने दिमाग का भी किस तरीके से वो काम कर सकती है इसका भी उन्होंने जो है वो एग्जाम्पल दिया था। Her election to the highest office of country comes 101 years after two tribe, tribes people were elected to legislative bodies in colonial India. बोला जा रहा है 101 साल बाद ऐसा हुआ कि कोई ट्राइब, अ, जो है वो, अ, कम्युनिटी से आकर के भारत के हाईएस्ट ऑफिस को क्या कर पा रहा है, वो आ चुका है।
फाउंडिंग फिगर्स, स्थापना करने वाले जो रिपब्लिक थे, फाउंडिंग फिगर्स ऑफ रिपब्लिक, है ना, मतलब जो कि इस रिपब्लिक, भारत की रिपब्लिक की जो भी स्थापना करने वाले थे, ठीक है, या फिर जो भी इसको कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले थे, वर अक्यूटली कॉग्निजेंट, वो बिल्कुल डीपली, बहुत ही मतलब इंटेंसली, तीव्रता से वो इस बात से परिचित थे of the disadvantageous position of the tribes people. वो अच्छे तरीके से परिचित थे कि ट्राइब जो लोग हैं, ट्राइबल पीपल जो है, उनके डिसएडवांटेजियस, मतलब उनको बिल्कुल भी कोई लाभ नहीं मिल पा रहा है, इस परिस्थिति से वो सारे के सारे लोग अवगत थे। एंड मेड स्पेशल प्रोविजंस, और उन लोगों ने उनके लिए स्पेशल प्रोविजंस बनाए as a fifth and sixth schedule of the constitution, संविधान का पांचवा और सिक्स्थ शेड्यूल के रूप में। Jaipal Singh Munda, sportsman and tribal leader, was a prominent member of the Constituent Assembly. वो एक प्रोमिनेंट मेंबर थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, who forcefully articulated, जिन्होंने जोर जबरदस्ती करके आर्टिकुलेट किया, स्पष्ट रूप से ये बोला, the fears and hopes of tribal people, tribes people, मतलब जो ट्राइब लोग हैं, ट्राइबल लोग हैं, उनके डर, उनके होप्स के बारे में क्लियरली उन्होंने बात की। इन 2002 स्टेट्स, 2000 ईस्वी में दो states Jharkhand and Chhattisgarh were formed, उनकी स्थापना की गई to give more focused attention. Jharkhand and Chhattisgarh को बनाया गया ज्यादा अटेंशन देने के लिए जो ट्राइबल पॉपुलेशन थे उन रीजन्स में, झारखंड और छत्तीसगढ़ को 2000 में इन दोनों स्टेट्स को बनाया गया ताकि जो ट्राइबल जो कम्युनिटी है उनके लोगों को अच्छी तरीके से उनके आपके इश्यूज को, उनके क्वेश्चंस को एड्रेस किया जा सके। The scheduled tribes and other traditional forest dwellers, बोला जा रहा है कि जो एसटी हैं और जो दूसरे जो, जो आपके फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, ठीक है, जो जंगलों में रहने वाले, ठीक है, तो द जंगल में रहने वाले नहीं, वो एक्ट की बात हो रही है कि scheduled tribes and other traditional forest dwellers act was passed in 2006, इसको 2006 में पास किया गया। Miss Murmu's election is a milestone, Miss Murmu's का जो इलेक्शन है वो एक मील का पत्थर है in the journey of tribal empowerment. बिल्कुल सही है कि ट्राइबल जो लोग हैं उनके एम्पावरमेंट के रास्ते में ये एक मील का पत्थर है। Though she is by no means, हालांकि वो किसी भी तरीके से नहीं है लिमिटेड टू हर आइडेंटिटी, तो वो किसी भी तरीके से अपने आइडेंटिटी तक लिमिटेड नहीं है कि ट्राइब से ही आई है तो ट्राइबल लोगों के लिए ही सिर्फ वो देखेंगी, बाकी और जनता का कुछ नहीं है। It is a moment of pride for India, Bharat के लिए एक बहुत ही गर्व का ये विषय है। For the BJP and prime minister Narendra Modi, BJP और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए this is a moment of political triumph, ये एक राजनीतिक जीत की जो है वो एक मोमेंट है, टाइम है ओवर द ऑपोजिशन, विपक्ष पे। Paving the way for a tribal women, रास्ता दिखाना, पेविंग द वे मतलब रास्ता दिखाते हुए, फॉर अ ट्राइबल वुमेन, एक ट्राइबल महिला को रास्ता दिखाते हुए, to succeed a Dalit in a highest office, ठीक है, बोला जा रहा है कि इन द हाईएस्ट ऑफिस में राष्ट्रपति के रूप में रास्ता दिखाते हुए एक ट्राइबल वुमेन को लेकर के जाना, ऐसा करते हुए mister Modi has shown, mister Modi ने येट अगेन ये दिखाया है हिज कैपेसिटी, अपनी ताकत को to constantly script invigorating politics, अपनी ताकत को फिर से दिखाया, किस चीज की ताकत को, इनविगोरेटिंग पॉलिटिक्स, मतलब बिल्कुल मजबूत बनाने वाली राजनीति को, मजबूत बनाने वाले राजनीति को लिखने का उनका जो ताकत है उसके बारे में फिर से ये दिखाया गया है।
बाय गॉजिंग, मापते हुए the political aspirations of marginalised communities and enlisting them for Hindutva politics. बोला ये जा रहा है कि जो मार्जिनलाइज्ड, जो दरकिनार कम्युनिटीज हैं इस तरीके के, उनके होप्स, उनके एस्पिरेशंस, उनके आशाओं को जो है वो मापते हुए ये काम उन्होंने किया है। Mister Murmu's elevation has elated, Mister Murmu's का जो ये एलिवेशन, उनको ये पदवी मिली है, इसने काफी खुश कर दिया है ट्राइब लोगों को across the country. And this could convert, और ये हो सकता है कि ये बदल दे, कन्वर्ट कर दे इनटू सिग्निफिकेंट इलेक्टोरल गेन्स। इससे हो सकता है कि इलेक्टोरल गेन्स में ये चीज आपकी चेंज हो जाए बीजेपी के लिए इन द कमिंग डेज, आगे आने वाले सालों में। Her candidacy split the opposition, उनकी जो कैंडिडेसी है, ठीक है, उसने ऑपोजिशन को भी स्प्लिट कर दिया, क्योंकि बहुत सारे मेंबर्स शिवसेना के और जेएमएम के, झारखंड मुक्ति मोर्चा के, उन्होंने उसको सपोर्ट किया। Tribes people have high expectations, tribes people के बहुत ही ऊंचे एक्सपेक्टेशंस रहे हैं from Murmu's rise to the top. Murmu's जो उन्होंने बिल्कुल टॉप पे वो राइज किए हैं, उससे काफी हाई एक्सपेक्टेशंस रहे हैं। But that could be realised, लेकिन ये जो है वो रियलाइज किया जा सकता है only if the Modi government backs up its symbolism with substance. ठीक है, लेकिन ये तभी जो है इसको रियलाइज किया जा सकता है अगर मोदी सरकार इस सिंबोलिज्म को, इस सांकेतिकता को अगर काम से जो है वो सपोर्ट करती है। सब्सटेंस मतलब कुछ काम से अगर वो सपोर्ट करती है तब जाकर के इसकी और ज्यादा चीजें वैल्यू यहां पे आ पाएंगी। ठीक है, यही पूरा का पूरा आपका है, बस एक नीड टू नो इंफॉर्मेशन है, इतना कुछ ज्यादा मतलब आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं इस तरह के आर्टिकल्स, बट एक इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, बस सेशन को यहाँ पे समाप्त जो है वो कर रहे हैं सारे के सारे लोग दोस्तों, ध्यान में रखिएगा। डबल वैलिडिटी ऑफर आप सब लोगों के लिए, आ, आप लोगों को पता ही है ये, ठीक है। फॉर द लास्ट फ्यू जो है वो आपको, एक मिनट यहां से चलते हैं, ये रहा, yes, for the last few hours अब के लिए है, ठीक है। इससे पहले कि लोग आकर के इस ऑफर को जो है वो चेंज करें, जो भी आपके पास ऑफर है तुरंत के तुरंत आप लोग महापैक एनरोल करें। इसे एक महापैक में आपको सारी की सारी चीजें मिल जाएंगी, ठीक है। bank महापैक की प्राइस आप देख सकते हैं, मैं ये वाला सबको जो है वो आपको प्रेफर करता हूं, सबको मैं सजेस्ट करता हूं कि एटलीस्ट एक साल का सब्सक्रिप्शन आपके पास जरूर होना चाहिए। एक साल का सब्सक्रिप्शन की प्राइस देखिए थ्री फोर फाइव जीरो है, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ्स, दो साल का सब्सक्रिप्शन आपके लिए फोर थ्री फाइव जीरो में मिल रहा है और कोड आपको लगाना है Y one nine four. Bank Mahapack plus अगर आप लेते हैं तो bank महापैक में आपका S B I, ibps, RRB, rbi ये सब होगा, लेकिन bank महापैक प्लस में आपके और कितने आ जाएंगे, नाबार्ड आपको आ जाएगा, सेबी आपको आ जाएगा, सिडबी आ जाएगा, rbi ग्रेड बी आ जाएगा, एसओ आ जाएंगे। ये पांच एग्जाम और ऐड हो जाएंगे आपको bank महापैक प्लस में। bank महापैक तो रहेगा ही, प्लस उसमें प्लस भी आ जाएगा। इसमें भी सिक्स प्लस सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी आपकी है, इसमें भी आपको Y one nine four code आपको अप्लाई करना है, डबल वैलिडिटी। और अड्डा का महापैक लेते हैं तो bank, ssc, रेलवे तीनों चीजें आपको आ जाएंगी। और इसमें जो सिक्स प्लस सिक्स मंथ्स की जो वैलिडिटी है उसकी प्राइस मैं आपको बता देता हूं फोर थ्री फाइव जीरो। तो एक बहुत ही रीजनेबल से प्राइस में आप इसको देख सकते हैं। कोड जरूर अप्लाई करिए वाई वन नाइन फोर, तुरंत के तुरंत जाइएगा, ठीक है। और उड़ान प्रो इंग्लिश का पूरा जो प्रॉब्लम है, all problems in English one solution, Udaan pro, इसमें मैंने सारी चीजें रख दी। किसी की ग्रामर बहुत वीक है तो फाउंडेशन बैच उड़ान थ्री पॉइंट किसी का प्रैक्टिस में केवल प्री और मेंस के क्वेश्चन जब हम अटेम्प्ट करते हैं वहां पे नहीं हो पा रहा है सर, तो 1500 एमसीक्यू का क्वेश्चंस डायरेक्ट प्री लेवल और आपको मेंस लेवल के इसमें कोई बेसिक आपको नहीं पढ़ाया जाएगा। और इंग्लिश प्रो जो कि आरसी, पैराजंबल और क्लोजेस का बैच, ये तीनों मैंने ऐड कर दिया है उड़ान प्रो में मात्र सत्रह सौ साठ रुपए में। कोड सिर्फ यही यूज करना है दोस्तों, ये रिक्वेस्ट है वाई वन नाइन फोर, ठीक है। बस सेशन को खत्म करते हैं, ग्यारह बजे के सेशन में सब लोगों को यहाँ पे जुड़ना है फटाफट से, एकदम तुरंत के तुरंत सारे के सारे लोगों को ध्यान रखिएगा, मिस ना हो जाए। और अभी डबल वैलिडिटी वाली बात याद रखिएगा इससे पहले कि वो चेंज हो जाए, ठीक है। अगली क्लास आपकी शुभम सर के यहाँ पे होने वाली है, सारे के सारे लोग उस क्लास को अटेंड करें, रीजनिंग की क्लास नौ बजे से। Thank you very much, God bless every one of you. शुक्रिया दोस्तों, ध्यान रखिएगा, खुश रहिए।